दोस्तों इंडियन डिफेंस सेक्टर अब और मजबूत हो गया है क्योंकि इसके साथ जुड़ गई है एक और बड़ी उपलब थी देश के जाने माने कॉर्परेट ग्रुप महिंद्रा ग्रुप ने आम गाड़ी आर्माडो इंडियन आर्मी को सौप दी है महिंद्रा डिफेंस सिस्टम ने देश की पहली आम लाइट स्पेशलिस्ट विकल बनाई है जो की पूरी तरह से मेड इन इंडिया है इसकी खासियत की बात करें तो ये पूरी तरह से बुलेट प्रूफ है इस पर काफी हद तक बॉम का भी असर नहीं पड़ता इसमें पांच लोगों की बैठने की जगा है इसके अलावा इस गाड़ी पर 1000 किलो की केपास्टी के अलावा एडिशनल 400 किलो ग्राम वजन अलग से ढो सकते हैं इस मोडूलर गाड़ी का इस्तेमाल अंटी टेरिरिजम मिशन्स, खुले और रेगिस्तानी इलाकों में चाप़े मारी बोर्डर पर पैट्रोलिंग, वैपन्स ले जाने के लिए और स्पेशल फोर्सिस के क्विक रियक्शन टीम के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है यह 4-wheeler बकतरबंद गाड़ी है जिसमें 3.2 लीटर मल्टी फ्यूल इंजन की पावर मिलती है इसके अलावा 6-speed automatic gearbox की भी सर्विस है यह powerful armed vehicle सिरफ 12 second में 0-60 km per hour की speed पकड़ सकता है इसके अलावा इसकी maximum speed होगी 120 km per hour तो आपको यह vehicle कैसे लगा कमेंट करके जरूर बताएं